नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है और पेश है इस वक्त राजस्थान की बड़ी खबरें। दो दिन स्थिर रखने के बाद फिर पेट्रोलियम कंपनियों ने पेट्रोल और डीजल के दामों में बढ़ोतरी कर दी है। जयपुर सहित राज्य भर में पेट्रोल सैंतीस पैसे और डीजल अड़तीस पैसे प्रति लीटर बढ़ा दिया गया है। श्रीगंगानगर में आज पेट्रोल के दाम एक सौ एक दशमलव पांच नौ रुपये प्रति लीटर हो गए और इसी प्रकार जयपुर में पेट्रोल सतानवे दशमलव चार सात रुपये प्रति लीटर हो गया और डीजल नवासी दशमलव आठ दो रुपये प्रति लीटर हो गया है। इसके अलावा प्रीमियम पेट्रोल जयपुर में सौ रुपये प्रति लीटर के पार हो गया है और यहाँ पेट्रोल सौ दशमलव दो पांच रुपये और डीजल तिरानवे दशमलव चार नौ रुपये प्रति लीटर हो गया है। अक्सर आपने सड़कों पर जाते हुए कई तरह के साइन बोर्ड देखे होंगे जो आपको कई तरह की जानकारियां देते हैं और जिनसे आपको काफी कुछ पता चलता है। लेकिन जिले की हरियाणा सीमा से सटे इलाकों में इन दिनों कुछ ऐसे बोर्ड लगे हैं जो आपको बताएंगे कि कैसे सरकार की ओर से लगाए गए टैक्स आपकी कमर तोड़ते हैं। दरअसल हरियाणा बॉर्डर से सटे हमारे इलाकों में कई जगहों पर बोर्ड लगे हैं जिन पर लिखा है राजस्थान से नौ रुपए सस्ता पेट्रोल डीजल पाँच सौ मीटर दूर हरियाणा में। जाहिर सी बात है कि इसे देखकर आप चौंक जाएंगे, लेकिन यह हकीकत है। देश में कोरोना का संकट फिर से गहराता जा रहा है। पिछले चौबीस घंटे के अंदर तेरह राज्य और केंद्र शासित प्रदेश ऐसे रहे जहां रिकवरी से ज्यादा नए कोरोना मरीजों की पहचान हुई। इनमें से चार राज्य और केंद्र शासित प्रदेश में कोरोना की दूसरी लहर ने दस्तक दे दी है। इसमें महाराष्ट्र, पंजाब, जम्मू कश्मीर और चंडीगढ़ शामिल है। महाराष्ट्र में पिछले दस दिन में, पंजाब में बारह, चंडीगढ़ में दस और जम्मू कश्मीर में सात दिन से लगातार एक्टिव केस बढ़ रहे हैं। फरवरी के आखिरी सप्ताह में दिन का तापमान बढ़ने के साथ गर्मी का असर तेज होने लगा है। बीते दिन एक बार फिर प्रदेश में सबसे अधिक तापमान फलोदी का दर्ज किया गया। यहां पारा पैंतीस डिग्री के पास दर्ज और इसके साथ ही जैसलमेर, बाड़मेर व जोधपुर में दिन का पारा तीस डिग्री पार पहुंच चुका है। तापमान में बढ़ोतरी से दिन में गर्म कपड़ों की जरूरत कम महसूस हो रही है। घरों में पंखे चलने लगे हैं। मौसम विभाग की माने तो छब्बीस फरवरी तक अधिकतम तापमान में बढ़ोतरी होना शुरू हो जाएगी। भारतीय जनता पार्टी की ओर से गठित की गई कोर कमेटी की दूसरी बैठक मंगलवार शाम को प्रदेश कार्यालय में होने जा रही है। पहली बैठक से दूर रही राष्ट्रीय उपाध्यक्ष एवं पूर्व मुख्यमंत्री भी मंगलवार को ही दिल्ली से जयपुर आ रही हैं। माना जा रहा है कि पिछले में वे भी कोर कमेटी की बैठक में हिस्सा लेंगी। पिछली बार पुत्रवधू की तबीयत खराब होने के चलते वह पहली बैठक में नहीं आ सकी थी। नेता प्रतिपक्ष गुलाबचंद कटारिया भी बैठक में हिस्सा लेने के लिए जयपुर पहुंच गए हैं और वे भी पिछली बार बैठक में मौजूद नहीं थे। प्रदेश की गहलोत सरकार ने कोरोना काल में बेरोजगार अभ्यर्थियों को बड़ी राहत प्रदान की है। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने अपने वादे के अनुरूप बेरोजगारों के लिए बड़ी घोषणा की है। सरकार ने बजट पूर्व राज्य की पांचों बिजली कंपनियों निगम, प्रसारण निगम, जयपुर, अजमेर, जोधपुर सरकार ने दो हज़ार तीन सौ सत्तर पदों पर सीधी भर्ती निकाली है और इसके लिए चौबीस फरवरी से ऑनलाइन आवेदन भरे जाएंगे। इन पदों में इंजीनियर के अलावा लेखाधिकारी, स्टेनोग्राफर, सूचना सहायक और लिपिक सहित अन्य पदों पर भर्ती की जाएगी।
राष्ट्रीय किसान नेता राकेश टिकैत मंगलवार को सरदार शहर के राजीव गांधी खेल स्टेडियम में किसान महापंचायत को संबोधित करेंगे। आयोजकों ने दावा किया है कि महापंचायत में तीस हजार से ज्यादा किसान शामिल होंगे। महापंचायत को लेकर पुलिस भी चाक चौबंद कर दी गई है। करीब तीन सौ पचास जवानों का जाब्ता तैयार रहेगा और वाहनों की पार्किंग सभा स्थल से एक किलोमीटर दूर की गई है। किसान सभा, किसान मोर्चा सहित विभिन्न संगठनों के पदाधिकारी सोमवार को तैयारियों को अंतिम रूप देने में जुटे रहे। एस डी एम ने पुलिस अधिकारियों के साथ निरीक्षण किया तथा संयुक्त किसान मोर्चा के पदाधिकारियों से वार्ता की। सोमवार देर रात दस बजे राकेश टिकैत सरदार शहर पहुंच गए। केंद्र सरकार के विवादित तीन कृषि कानूनों के खिलाफ राजस्थान के सीकर में किसानों की महापंचायत कुछ देर में शुरू होने वाली है। कृषि उपज मंडी में महापंचायत के लिए सुबह से किसानों का शहर में आना जाना शुरू हो गया है। किसान बसों, ट्रैक्टर, बाइक व पैदल भी कार्यक्रम स्थल पर पहुंच रहे हैं। महापंचायत को किसान नेता योगेंद्र यादव, राकेश टिकैत, अमराराम, युद्धवीर सिंह सहित कई राष्ट्रीय नेता संबोधित करेंगे। सभा में आंदोलन की आगे की रणनीति पर भी चर्चा होगी। किसान संयुक्त मोर्चा ने महापंचायत में एक लाख किसानों के पहुंचने का दावा किया है। दावा है कि जिले के आठ सौ गांवों के किसान महापंचायत में शामिल होंगे, जो केंद्र सरकार के कृषि बिलों के खिलाफ अपनी बुलंद आवाज व एकता का प्रदर्शन करेंगे। किसान महापंचायत की सफलता के लिए अलग अलग टोलियां बनाकर योजनाबद्ध तरीके से जनसंपर्क किया गया है। किसानों के मंडी तक पहुंचने के लिए वाहन व्यवस्थाओं का भी पूरा ध्यान दिया जा रहा है। सनसिटी जोधपुर को प्रदेश की सांस्कृतिक राजधानी कहा जाता है। यहाँ की हवेलियां और उम्मेद भवन को देखने हर साल बारह लाख से अधिक पर्यटक जोधपुर शहर पहुंचते हैं, लेकिन पिछले कुछ वर्षों से जैसलमेर शहर पर्यटकों को अपनी ओर जबरदस्त तरीके से आकर्षित कर रहा है। वहां होने वाले मरु महोत्सव के कारण पर्यटकों का रुख अब जोधपुर के बजाय जैसलमेर की तरफ हो चला है। मरु महोत्सव दुनिया में अपनी जबरदस्त छाप छोड़ रहा है और इसके चलते देसी व विदेशी पर्यटक हर साल मरु महोत्सव को देखने जैसलमेर आते हैं। पूर्व कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी के राजस्थान दौरे के दस दिन बाद सी एम अशोक गहलोत व सचिन पायलट के बीच रिश्तों में जमी बर्फ पिघालने के लिए राजस्थान कांग्रेस प्रभारी अजय माकन ने बड़ी पहल की है। माकन के कहने पर प्रदेश कांग्रेस के मुख्य सचेतक महेश जोशी ने सचिन पायलट समेत उन्नीस विधायकों के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में दायर एस एल पी वापस लेने की प्रक्रिया शुरू कर दी है। यह एस एल पी इन विधायकों के खिलाफ अयोग्यता नोटिस को लेकर दायर की गई थी और इसके लिए जोशी ने सोमवार को वकील के जरिए सुप्रीम कोर्ट के रजिस्ट्रार को पत्र भेजा। इसमें लिखा कि हम एस एल पी आगे जारी नहीं रखना चाहते, वापस लेना चाहते हैं। देश की सबसे बड़ी इंजीनियरिंग प्रवेश परीक्षा इस साल तेईस फरवरी यानी आज से शुरू होगी। प्रदेश के अलग अलग सेंटर पर अलग अलग पारियों में परीक्षा का आयोजन किया जा रहा है। कोटा में विद्यार्थियों की संख्या को देखते हुए एक परीक्षा केंद्र पर एक ही पारी में परीक्षा आयोजित की जा रही है। परीक्षा दूसरी पारी में आयोजित होगी। उसका बड़ा कारण है कि लॉकडाउन के चलते विद्यार्थियों ने अपने अपने शहरों में ही परीक्षा केंद्र चुने और वहीं बी आर्क व बी प्लानिंग में बी ई बी टेक की तुलना में कम विद्यार्थी शामिल होते हैं। पहले दिन बी आर्क और बी प्लानिंग का पेपर है।
राजस्थान के पूर्व उप मुख्यमंत्री सचिन पायलट ने पेट्रोल और डीजल की बढ़ती कीमतों के लिए सोमवार को केंद्र सरकार पर निशाना साधा और आरोप लगाया कि वह जनता की मेहनत की कमाई लूट रही है। सचिन पायलट ने ट्वीट किया कि केंद्र सरकार पेट्रोल, डीजल और घरेलू गैस के दामों में अप्रत्याशित वृद्धि कर जनता की मेहनत की कमाई लूट रही है। राजस्थान का बजट चौबीस फरवरी यानी कल आ रहा है। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत सुबह ग्यारह बजे विधानसभा में बजट पेश करेंगे। बजट पेपरलेस होगा, इसे पढ़ने के लिए विधायकों को टैब दिए जाएंगे और इस बार सोशल और मेडिकल सेक्टर पर ज्यादा जोर रहेगा। खासकर से मेडिकल के बजट में इजाफा होना तय है। युवाओं के लिए अलग अलग विभागों में पंद्रह हजार के आसपास नई भर्तियों का ऐलान हो सकता है। आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं का स्टेट से जुड़ा मानदेय बढ़ाया जा सकता है और इधर राजस्व बढ़ाने के लिए लग्जरी टैक्स और तंबाकू पर टैक्स बढ़ाया जा सकता है। गहलोत ने पिछले साल दो लाख पच्चीस हजार करोड़ का बजट पेश किया था और इस बार कोरोना के बावजूद दो लाख चालीस हजार करोड़ यानी कि करीब पंद्रह हजार करोड़ ज्यादा का बजट हो सकता है। फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही और फिर हाजिर होंगे तमाम बड़ी खबरों के साथ।
अगर आप भी अपने आसपास की छोटी बड़ी और महत्वपूर्ण खबरों से अपडेट रहना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल SBT news को और प्रेस कीजिए बेल आइकन पर।